लोग सबस चुनाव की घोशना के पहले से किसान अपनी मांगों को लेकर सरकार के खिलाब प्रदेशन कर रही है चुनाव खत्म भी हो गये लेकिन नहीं सरकार की तरफ से किसानों को कोई रहत दी गई नहीं किसानों ने अपनी लडाई रोकी एक बार फिर किसानों का आंदोलन तेज होता हुआ दिखाई दे रहा है पंजाब हर्याना के बीच शंबू बॉर्डर पर किसानों का जथा एक बार फिर एकत्रित हो गया जिसके बार सरकार की चुंता बढ़ती हुई दिखाई दे रही है देखिए एखास रिपोर्ट आपको बता दे लंबे वक्ष से किसान MSP की कानूनी गारंटी, कर्ज माफी, प्रदर्शन के दौरान जान जाने वाले किसान शुभकरन के लिए न्याय की मांग करते हुए धरने पर बैठे हैं सरकार ने किसानों की मांग तो पूरी नहीं की लेकिन इनकी प्रदर्शन को रोकने के लिए हरे तरह के हथकंडे अपनाए फिर भे किसानों का होसला नहीं टूटा लोगसभा चुनाव के दौरान किसानों ने BJP का प्रचार करना मुश्किल कर दिया था पीम की रैली पर धावा बोल दिया था यहां तक कि पंजाब हर्याना के कई शेत्रों में BJP नेता प्रवेश तक नहीं कर पा रहे थे और अब नई सरकार के गठन से पहले एक बर फिर किसानों का मोर्चा मजबूत होता हुआ दिखाई दे रहा है इसे लेकर BJP टेंशन में नज़र आ रही है किसानों ने पहले ही एलान कर दिया था कि उनका वोट उसे जाएगा जो BJP को हराएगा किसारों को इंतजार है सरकार बदलने का तो BJP के अंदर चुनाव परिणामों को लेकर डर नज़र आ रहा है DB Life की रिपोर्ट